Welcome back to Mazedar Kitchen. आज mazedar kitchen में हम बहुत ही हेल्दी सैंडविच की रेसिपी देखेंगे। इस सैंडविच को बनाने में मैंने मैदे का यूज़ नहीं किया है, ये बहुत ही कम ऑयल में बनाएँगे और अंदर एक मज़ेदार सी स्टफिंग भी डालेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले ये इडली डोसा का बैटर है, उसमें हम ये वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज है, गाजर, कड़ी पत्ते हैं, कुछ हरी मिर्च थोड़ी ली मैंने और अदरक है। आप आपके पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हैं। सभी वेजिटेबल्स को आपने बहुत ही फाइनली चॉप करना है। मैंने चॉपर में इसे कट कर लिया है, चॉप कर लिया है और ये सारे वेजिटेबल्स हम जो इडली डोसा का बैटर है उसमें ऐड कर देंगे। और साथ ही देखिए नमक भी ऐड करेंगे। नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली ऐड करें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। और अब देखिए ये सैंडविच मेकर है, इसमें ही हम सैंडविच बनाएंगे। देखिए इस तरह का होता है ये, और यहाँ पर ये इस तरह का ये खुलता है और ये लगाने के लिए उसे एक हुक होता है। तो इसे हम ब्रश कर लेंगे, I mean oil लगा लेंगे ब्रश से। इस तरह से ऑयल लगाना है, दोनों साइड्स पे लगाना है, हमने कंजूसी नहीं करना है। अब गैस को मैं ऑन कर लेती हूँ, फ्लेम को हमने लो ही रखना है। और जो हमने अभी बैटर में सब्जियाँ और नमक ऐड किया है वो बैटर हम इसके ऊपर डाल देंगे। बैटर को देखिए अच्छी तरह से स्प्रेड करना है। उसके बाद यहाँ पर मैं आलू की स्टफिंग ऐड कर रही हूँ, यानी कि एक आलू की सब्ज़ी है वो ऐड कर रही हूँ, डाल रही हूँ। आप आपके पसंद की कोई भी स्टफिंग डाल सकते हैं या फिर कोई भी आपकी करी या सूखी सब्ज़ी बच गई है वो भी ऐड कर सकते हैं। स्टफिंग को भी अच्छी तरह से फैला लें आप और उसके ऊपर बैटर डालना है। हमने पूरा कवर कर लेना है, यानी कि एक सैंडविच की तरह बना लेना है कि नीचे बैटर है, ऊपर स्टफिंग है, यानी कि बीच में, और फिर बैटर है। अब हम इसे बंद कर लेंगे। तो बंद करने के लिए देखिए यहाँ पर एक हुक होता है, इसे आप इस तरह से लगा लें। अब हमने लो फ्लेम पर ही देखिए इसे पकाना है। तकरीबन एक से दो मिनट तक आपने इसे इस तरह से पकने देना है। उसके बाद हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे। इस साइड भी हमने एक से दो मिनट तक पकाना है। इसी तरह साइड को चेंज करते हुए हमने सैंडविच को पकाना है। और अगर चाहें तो आप बीच में चेक भी कर सकते हैं कि कितना पका है। यहाँ पर देखिए मैं ये खोल कर चेक कर रही हूँ। देखिए अभी ये पका नहीं है, पकना स्टार्ट हो गया है, लेकिन इसका जो कलर है, नाइस ब्राउन जो कलर आना चाहिए वो नहीं आया है और थोड़ा ड्राई भी है, इसलिए यहाँ पर मैंने ऑयल लगाया है इस तरह से। आप चाहें तो बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से दूसरी जो साइड है वो भी चेक कर लेंगे। ये देखिए ये भी थोड़ी ड्राई ही लग रही है, इसलिए मैंने यहाँ पर ऑयल लगा दिया है। अब जो फ्लेम है वो आप आपके हिसाब से थोड़ी कम या ज़्यादा करते रहें और साइड को हर थोड़ी थोड़ी देर से आपने चेंज करते रहना है। तो अब तकरीबन देखिए 10 मिनट हो गए हैं, क्योंकि मैंने लो फ्लेम पर इसे पकाया है इसलिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लगा है। और ये देखिए दोनों तरफ से इसका कलर जो है कितना अच्छा आ गया है और इसे निकालना भी कोई मुश्किल बात नहीं है, बहुत ही आसानी से देखिए अपनी जगह छोड़ देता है। इसी तरह से आपने दूसरा सैंडविच भी बना लेना है। बस इस बात का ख्याल रखना है कि फ्लेम को आपने बहुत ही ज़्यादा हाई नहीं करना है, वरना ये जो सैंडविचेस है जल सकते हैं। हर थोड़ी देर से आपने इनकी साइड चेंज करते रहना है और चेक भी कर लेना है एक दो बार कि ये किस तरह से पक रहे हैं। जो साइड से नहीं पके हैं आपने वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा पका लेना है और ये सैंडविच बनकर तैयार हो जाएंगे और बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, ये चिपकते बिल्कुल भी नहीं है। एक तो हेल्दी है, ना ही इनो है, ना ही सो इसके अंदर सोडा है, वेजिटेबल्स है इसके अंदर। ये देखिए कितने सॉफ्ट ये बने हैं। ट्राई करिए और कमेंट कर कर बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और mazedar kitchen को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तब तक मज़ेदार खाएं, खुश रहे and thanks a lot for watching.